नमस्कार दोस्तों, हमारे हिंदी न्यूज चैनल में आपका स्वागत है, रिपोर्ड, रोज खत्म हो रही हैं, 550 नौकरिया, 12 करोड लोग बेरोजगार, युवाओं के लिए आज रोजगार पाना एक बड़ी चुनोती है, जहां एक और युवाओं को रोजगार नहीं मिल वहीं प्रधान मंतरी नरिंद्र ने एक बयान देते हुए कहां कि बेरोजगारी से अच्छा है, युवा मजदूरी करके पकोडे बेचें, पी-म के इस बयान के बाद देखते ही देखते पकोडा रोजगार का मजाक पूरे देश में उड़ने लगा, आंकडों के अनुसार भारत दुनिया के सबसे ज़्यादा बेरोजगारों का देश बन गया है, भारत की 11% आबादी लगभग 12 करोड लोग बेराजगार हैं, पकोडा बेचने पर सोशल मीडिया में अजब गजब रियेक्शन, 2015 से 16 में बेरोजगारी की दर 5 साल के उच्छतम स्तर पर पहुँच गई, जहां 12 करोड लोग बेरोजगार हैं, वहीं 2015 में सिर्फ 1,35,000 लोगों को ही नौकरी मिली, यह हैं वो सरकारी नौकरिया, जहां होगी 50,000 से 1,00,000 तक की सैलरी, वहीं 4 साल से 550 नौकरियों रोजखत्म हो रही हैं, ग्रेजुएट के लिए सरकारी नौकरिया, 50,000 से 1,00 तक की होगी सैलरी, इन 4 सालों में महिलाओं की बेराजगारी दर 8.07 तक पहुच गई है, शुरम रोजगार की रिपोर्ट कहती हैं, कि स्वरोजगार के मौके घटे हैं, और नौकरियां कम हुई हैं, दोस्तों हर न्यूज को लाइक वर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइ धन्यवाद